उत्तर प्रदेश में सरकारी नौकरी को लेकर अच्छी अपडेट है, क्योंकि राज्य कर विभाग में रिक्त पड़े हैं काफ़ी ज़्यादा पद। जी हाँ, यहाँ पर बताया गया है कि उप चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी संघ यानी कि वाणिज्य कर विभाग के महामंत्री सुरेश सिंह यादव ने राज्य सरकार में रिक्त पदों पर तत्काल भरने के साथ ही सचल दल और कंट्रोल रूम को मजबूत करने की यहाँ पर मांग की है, जिसके लिए उन्होंने उत्तर प्रदेश में चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी संघ ने यहाँ पर सीएम को पत्र लिखा है और कहा है कि अधिकारी जो हैं वो सरकार को गुमराह कर रहे हैं रिक्त पदों को लेकर, जबकि मुख्यमंत्री को भेजे गए पत्र में बताया गया है कि चतुर्थ श्रेणी के करीब 4000 और कनिष्ठ सहायक के 3000 और चालक के 100 पद यहाँ पर रिक्त हैं। ऐसे में देखा जाए तो 7100 पद यहाँ पर रिक्त पड़े हुए हैं। अब सरकार को जो अधिकारी हैं वो गलत रिपोर्ट दे रहे हैं रिक्त पदों को लेकर। इसी के सापेक्ष उन्होंने अनुरोध किया है कि जल्द से जल्द इन रिक्त पदों पर विज्ञापन निकाला जाए, ताकि जो राजस्व विभाग को भारी नुकसान हो रहा है, साथ में जो कार्य है उस पर भी तेजी नहीं आ रही है, तो ये सभी प्रक्रियाएँ सही ढंग से हो सके, क्योंकि रिक्त पद रहेंगे तो कर्मचारी कम रहेंगे, तो ऐसे में जो कार्य है वो धीमी गति से होगा। तो ये कार्य सही तरीके से हो, इसके लिए यहाँ पर मांग की गई है कि इन 7100 पदों को तत्काल भरा जाए। अगर आप शिक्षक बनना चाहते हैं उत्तर प्रदेश में, तो यहाँ पर कुछ बदलाव का सामना आपको करना पड़ेगा, कुछ कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि अब यूपी के 828 राजकीय और चार हज़ार चौरासी अशासकीय सहायता प्राप्त इंटर कॉलेजों में प्रवक्ता के लिए परास्नातक में 50% अंक अनिवार्य किया जाएगा। जी हाँ, इसके लिए शासन के निर्देश पर माध्यमिक विद्यालयों में होने वाली प्रवक्ता में, जो कि एनसीटीई की गाइडलाइन है, उसके अनुसार न्यूनतम अर्हता जो है यहाँ पर लागू की है। और यहाँ पर जानकारी दी गई है कि एनसीटीई मानक के अनुसार अर्हता लागू करने के संबंध में 29 अगस्त को यहाँ पर यूपी बोर्ड मुख्यालय में विशेषज्ञों की बैठक का आयोजन किया गया और उसके बाद परास्नातक में न्यूनतम 50% अंक अनिवार्य किए जाने पर सहमति भी बनी है, और जिसके लिए प्रवक्ता भर्ती में बीएड भी अनिवार्य करने की सहमति यहाँ पर बनाई गई है। तो अर्हता में संशोधन संबंधी जो प्रस्ताव है यो यूपी बोर्ड की तरफ से शासन को भेज दिया गया है। तो जैसे ही प्रस्ताव को मंजूरी मिलेगी, अब यहाँ पर राजकीय विद्यालयों में प्रवक्ता के पदों पर या शासकीय सहायता प्राप्त विद्यालयों में प्रवक्ता के पदों पर बड़ा बदलाव योग्यता को लेकर देखने को मिलेगा। तो ऐसे में अब कम योग्यता वाले जो छात्र आ जाते थे उनको यहाँ पर कठिनाई का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि 50% अंक अनिवार्य होने से लाखों लाख छात्र अब आने वाली इन भर्तियों से बाहर हो जाएंगे। वहीं पर अच्छी अपडेट है बिहार से। जी हाँ, क्योंकि प्राथमिक विद्यालयों में चालीस हज़ार से अधिक पदों पर शिक्षकों की भर्ती का ऐलान हो चुका है।
और इसके लिए बीएड या डीएलएड जो भी छात्र हैं वो यहाँ पर आवेदन करेंगे। अगर पात्रता की बात करें तो आप देखेंगे कि प्रधान पद के लिए स्नातक और बीएड डीएलएड के अलावा पाँच वर्ष का अनुभव यहाँ पर मांगा गया है। वहीं पर प्रधानाध्यापक पद के लिए स्नातकोत्तर और बीएड या एमएड या न्यूनतम पाँच वर्ष का अनुभव यहाँ पर मांगा गया है। ऐसे जो भी छात्र हैं जो योग्यता रखते हैं वो इसके लिए आवेदन करेंगे। प्राथमिक विद्यालयों में प्रधान शिक्षक के पाँच हज़ार तीन सौ चौंतीस पद हैं। वहीं पर यहाँ पर आज अन्य कुछ हेडमास्टर के भी पद रखे गए हैं। इसके अलावा अन्य पद यहाँ पर जो हैं वो शिक्षकों के रखे गए हैं। अगर इसमें चयन की बात करें तो लिखित परीक्षा के आधार पर अभ्यर्थियों का यहाँ पर चयन होगा। तो जो भी यहाँ पर योग्यताधारी छात्र हैं वो इसके लिए आवेदन करेंगे। एमआरसी शिक्षकों के लिए अच्छी अपडेट है क्योंकि हाई कोर्ट के निर्देश के बाद विद्यालय जो आवंटन है वो आज से शुरू किया गया, किया जा रहा है। अड़सठ पाँच सौ में जो भी शिक्षक थे जो एमआरसी मुद्दे को लेकर हाई कोर्ट गए थे वो वहाँ से जीते थे और इसी को लेकर जो आज है वो विभिन्न जो भी विभिन्न जिला बीएसए हैं उनके माध्यम से विद्यालय आवंटन का जो कार्य है वो आज किया जाएगा और 19 सितंबर तक सभी छात्रों को उनके विद्यालय में नियुक्ति दे दी जाएगी। अच्छी अपडेट है अड़सठ सौ शिक्षकों के लिए। जी हाँ, जो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में अड़सठ सौ लिस्ट में हैं उन सभी छात्रों के लिए अच्छी अपडेट है क्योंकि सरकार अब इसमें रुचि दिखा रही है, जिसको लेकर कल यहाँ पर सरकारी अधिवक्ताओं के माध्यम से एक लेटर भी जारी किया गया था अर्जेंसी को लेकर, जिस पर अब लगातार सुनवाई देखने को मिल रही है। और यहाँ पर देखिए बहुत सारी जानकारी देखने को मिली है। लेकिन जो उनहत्तर हज़ार में आंसर की मामले में एक अंक को बढ़ाते हुए छात्र अपनी नियुक्ति का इंतज़ार कर रहे हैं, उनको अभी थोड़ा और इंतज़ार करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर सरकार की तरफ से जो मुकदमा है आंसर की वाला, उसे यहाँ पर रोकने का आग्रह किया गया है कोर्ट से कि अभी इस पर थोड़ा सा रोक किया जाए। पहले अड़सठ सौ जो शिक्षक भर्ती है उनको, उनका जो कार्य है वो आगे बढ़ाया जाए, उनको पहले चयन किया जाए, उसके बाद जो एक अंक देकर छात्रों की नियुक्ति की बात है उसे तब यहाँ पर रखा जाए, तब उनको राहत दी जाए, ऐसा यहाँ पर अनुरोध किया गया है। फिलहाल 16 सितंबर को इस पर सुनवाई है और उस दिन आंसर की समेत अड़सठ सौ मेरिट सूची पर अंतिम निर्णय होने के यहाँ पर आसार बताई, संभावना बताई जा रही है कि संभव हो सकता है कि इस पर अंतिम निर्णय आए। फिलहाल सरकार इन रिक्त पदों को लेकर क्या नया रूल लेकर आती है, क्या तरीका लेकर आती है, कहाँ से इन रिक्त पदों को शो करती है, ये आने वाली सुनवाई में पता चलेगा, क्योंकि हाईकोर्ट की तरफ से निर्देश हैं और सरकारी अधिवक्ताओं ने भी कहा था कि हमारे पास जो पद है वो रिक्त पड़े हुए हैं उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में, तो, तो हम उन्हीं रिक्त पदों पर इन अड़सठ सौ जो भी मेरिट सूची के छात्र हैं उनको, उनका जो चयन है वो करेंगे। तो इसलिए अच्छी अपडेट है। फिलहाल सरकार किस तरह से क्या यहाँ पर जुगाड़ लेके आती है ये 16 तारीख को अन्य सुनवाई में पता चलेगा। लेकिन जानकारी यह भी कि 16 तारीख को केस फाइनल हो सकता है। सरकार काफ़ी ज़्यादा रुचि दिखा रही है इन अड़सठ सौ चयनितों को नियुक्ति देने पर। ये तो कुछ अहम अपडेट थी, पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करिएगा और ऐसी ही जानकारी देखना चाहते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आगे भी हम इस भर्ती की हर एक अपडेट आपको देते रहेंगे।